Good morning friends, triple C revision class में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, डेली सुबह सात बजे आप इस ट्रिपल सी रिवीजन क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप अगस्त, सितंबर या फिर इसके बाद ट्रिपल सी का एग्जाम देने के लिए प्लान कर रहे हैं या फिर आपने अप्लाई करके रखा है तो आप सबसे पहले सिलेबस कंप्लीट कीजिए, उसके बाद प्रैक्टिस स्टार्ट कीजिए अगर आप एक बार में अपना एग्जाम क्वालिफाई करना चाहते हैं। क्योंकि सिर्फ एमसीक्यू क्वेश्चंस के वीडियोस देखने से या फिर कुछ मॉडल पेपर सॉल्व करने से या फिर कुछ एमसीक्यू के पीडीएफ देखने से ट्रिपल सी एग्जाम क्वालिफाई करना बहुत ही डिफिकल्ट है। मेरी तरफ से सजेशन है, आप सभी के पास अभी टाइम है, सबसे पहले आप सिलेबस कंप्लीट कीजिए, उसके बाद प्रैक्टिस कीजिए। अगर आप ये दो बातें हमारी मानते हैं तो एक बार में आप ट्रिपल सी एग्जाम क्वालिफाई करेंगे, वो भी अच्छे ग्रेड के साथ। तो आइए शुरुआत करते हैं इस क्लास की। और अगर आप में से कोई भी हमारा gyanxp मोबाइल ऐप के माध्यम से ट्रिपल सी का पेड कोर्स ज्वाइन करना चाहता है तो आप मोस्ट welcome join कीजिए। आपको यहाँ पे बेस्ट कंटेंट मिलेगा। इस बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। चलिए आइए देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। राइट आंसर्स क्या है, आप सभी कमेंट सेक्शन में कमेंट करते रहिए। प्रस्तुति मींस प्रेजेंटेशन में आप प्रत्येक स्लाइड पर अलग रंग और पाठ मींस टेक्स्ट की दिशा बदल सकते हैं। क्या ये सही स्टेटमेंट है? किसी एक प्रेजेंटेशन में मल्टीपल स्लाइड्स होते हैं तो अलग अलग स्लाइड पे जैसे कि टेक्स्ट की डायरेक्शन को चेंज करना हो या फिर स्लाइड के बैकग्राउंड को चेंज करना हो तो क्या अलग अलग रखा जा सकता है? जी हाँ, बिल्कुल रख सकते हैं। Means option A is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कैम का पूर्ण रूप क्या है? ये क्वेश्चन भी इस महीने कई बार रिपीट हुआ है। कैम का पूर्ण रूप क्या है? और इससे पहले भी मैंने इसके बारे में बताया था कि एग्जाम में कई बार आ चुका है। C A M means computer aided manufacturing. Right answer देखिए ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, computer एडेड मैन्युफैक्चरिंग इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक छोटी सिलिकॉन चिप पर ट्रांजिस्टरों और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के साथ पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को कहते हैं, किस नाम से जानते हैं? जल्दी से बताइए। एक छोटी सिलिकॉन चिप, सबसे पहला एक क्वेश्चन पूछा जाता है सिलिकॉन चिप का दूसरा नाम क्या है, तो इसको हम आई सी के नाम से जानते हैं, तो यहीं से इसका राइट आंसर मिल जाएगा। Means option C right answer हो जाएगा आई सी। आई सी को हम सिलिकॉन चिप के नाम से भी जानते हैं। Option C is the right answer. Computer में एक चित्र जो किसी वस्तु जैसे फाइल, फोल्डर आदि का प्रतिनिधित्व करते हैं उनको किस नाम से जानते हैं? किसी computer में एक चित्र जो किसी वस्तु जैसे फाइल, फोल्डर आदि का प्रतिनिधित्व करते हैं उनको किस नाम से जाना जाता है? आप सभी ने देखा होगा डेस्कटॉप पे आप देखते हैं बहुत सारे आइकन्स रहते हैं, तो कहीं ना कहीं किसी एप्लीकेशन को या किसी फाइल को या फोल्डर को रिप्रेजेंट करते हैं। Means option C is the right answer, icon. आज की क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इस क्लास को लास्ट तक जरूर देखिए और आप अपने एग्जाम के बाद हमारे चैनल का, हमारे वीडियोस का फीडबैक जरूर दीजिए कि हमारे वीडियोस के माध्यम से, हमारे चैनल के माध्यम से आपको आपके ट्रिपल सी एग्जाम में कितनी हेल्प मिली, क्योंकि आपका एक छोटा सा फीडबैक हमें अपनी क्वालिटी इंप्रूव करने में हेल्प करता है। तो three point five inch floppy disk की भंडारण क्षमता क्या है? ये क्वेश्चन भी इस महीने कई अलग अलग शिफ्ट में आ चुका है। बहुत बेसिक क्वेश्चन है। जो फ्लॉपी डिस्क तीन पॉइंट पाँच इंच की होती है उसका स्टोरेज कैपेसिटी होता है one point four four M B. Means option C is the right answer.
I S D N का अर्थ है, I S D N का पूर्ण रूप यहाँ पे पूछा गया, मीन्स फुल फॉर्म पूछा गया है। I S D N एक प्रकार का नेटवर्क होता है और I S D N के फुल फॉर्म की बात करें तो इंटीग्रेटेड सर्विसेज डिजिटल नेटवर्क। क्या होता है? इंटीग्रेटेड सर्विसेज डिजिटल नेटवर्क इसका फुल फॉर्म है। बट अगर इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, एकीकृत सेवा digital network, means option B is the right answer. Data transmission की गति को मापने के लिए आमतौर पर इस्तेमाल की जाने वाली इकाई क्या है? डेटा ट्रांसमिशन की स्पीड की गति को मापने के लिए आमतौर पर इस्तेमाल की जाने वाली इकाई या यूनिट क्या है? What is the commonly used unit to measure the speed of data transmission? ये होता है B P S. B P S means bit per second. Option A right answer हो जाएगा बी पी एस। computer जो माप और गिनती दोनों करते हैं क्या कहलाते हैं? ऐसे computer जो माप और गिनती, मेजरमेंट और काउंटिंग दोनों करते हैं, उनको किस नाम से जाना जाता है? तो वर्किंग के आधार पे computer तीन तरह के होते हैं, एनालॉग, डिजिटल और हाइब्रिड। हाइब्रिड ऐसे कंप्यूटर्स होते हैं जिसमें मेजरमेंट और काउंटिंग दोनों एक साथ की जा सकती है। Means option A is the right answer, hybrid computer. Computer का वह कौन सा भाग है जिसे कोई छू सकता है और महसूस कर सकता है? बहुत बेसिक क्वेश्चन है। computer का वह कौन सा पार्ट या भाग है जिसको टच किया जा सकता है और फील किया जा सकता है, मींस महसूस किया जा सकता है? जी हाँ, very good, option A right answer हो जाएगा, हार्डवेयर। एक ऐसा पार्ट होता है जिसको टच कर सकते हैं और फील कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। निर्देशों की एक श्रृंखला जो computer को बताती है कि उसे क्या करना है और कैसे करना है, ये किसके माध्यम से पॉसिबल है? प्रोग्राम, इनपुट, कमांड या फिर प्रोसेसेस या प्रोसेसर। तो ये पॉसिबल होता है प्रोग्राम्स के through, means option A is the right answer. आपके computer में प्रोग्राम्स क्या करते हैं, एक श्रृंखला होती है, इसमें सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होते हैं जो computer को बताते हैं कि उसे क्या करना है और कैसे करना है। Means option A is the right answer. निम्न में कौन एक बाइट के बराबर है? बिट में क्या हो सकता है, जीरो या फिर वन। और बाइट की बात करें तो eight bits, eight bits equal क्या होता है, वन बाइट। तो यहां पे क्या हो जाएगा, option B, eight bits. Next question देखिए, स्क्रॉलिंग को माउस के मध्य बटन दबाकर किया जा सकता है। जो स्क्रॉल व्हील होता है हमारे माउस में, माउस में अधिकतर कितने बटन्स होते हैं एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो तीन बटन होते हैं, एक होता है लेफ्ट बटन, राइट बटन और बीच में स्क्रॉल व्हील होता है जिसके माध्यम से आप स्क्रॉल अप कर सकते हैं या फिर स्क्रॉल डाउन कर सकते हैं।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बिल्कुल सही स्टेटमेंट लिखा गया, ट्रू हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और बहुत अच्छा फीडबैक जा रहा है, जिनका भी इस महीने एग्जाम हुआ है उनकी तरफ से जो हमें फीडबैक मिला है, हालांकि टाइम की कमी होने की वजह से उन सभी के फीडबैक को आप सभी के साथ हम शेयर नहीं कर पाए, बट आने वाली किसी वीडियोज़ में आप सभी के साथ हम जरूर शेयर करेंगे। लोगों ने बहुत अच्छी काफ़ी डिटेल में मैसेजेस भेजे हैं कि सर इस तरह से आपके एग्जाम्स में हमें काफ़ी हेल्प मिली, eighty to ninety percent same to same questions आए और काफ़ी अप्रिसिएट करके लोगों ने मैसेज भेजा है। उम्मीद है आप सभी इसी तरह से हमें फीडबैक जरूर देंगे। तो अगला क्वेश्चन देखिए, W W W website name, यहाँ पे कोई वेबसाइट का नेम हो सकता है, डॉट कॉम इंटरनेट पर एक पूर्ण पता है, तो क्या सही एड्रेस है या कंप्लीट एड्रेस है? ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा ट्रू, बिल्कुल सही एड्रेस लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फ्लिपकार्ट में सबसे लोकप्रिय है, फ्लिपकार्ट किस सेक्टर में या किस फील्ड में सबसे ज्यादा लोकप्रिय है? E commerce, option A right answer हो जाएगा, ई कॉमर्स में, ई कॉमर्स सेक्टर में सबसे ज्यादा लोकप्रिय है। वन ड्राइव किस कंपनी द्वारा पेश किया गया है? वन ड्राइव क्या है? क्लाउड स्टोरेज है, जैसे कि गूगल कंपनी ने आपको गूगल ड्राइव प्रोवाइड किया है, इसमें गूगल ड्राइव में पंद्रह जी बी तक का आपको स्पेस मिलता है और वन ड्राइव माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने प्रोवाइड किया है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। किस तरीके का क्लाउड सर्विस है? पब्लिक क्लाउड सर्विस, ये भी पूछा जा सकता है। वन ड्राइव किस प्रकार की क्लाउड सेवा है? तो पब्लिक क्लाउड सेवा है। वन ड्राइव में संग्रहण के लिए कितने जी बी मुफ्त स्थान उपलब्ध है? इसमें आपको स्पेस कितना मिलता है, कितने जी बी तक आप डेटा इसमें स्टोर कर सकते हैं? ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, फाइव जी बी तक आपको फ्री स्टोर मिलता है अपने डेटा को स्टोर करने के लिए, जबकि गूगल ड्राइव में कितना मिलता है? पंद्रह जी बी, लगभग इसका तीन गुना आपको डेटा मिलता है। आप पृष्ठ संख्या कहाँ डाल सकते हैं? मीन्स जो नंबर्स होते हैं, पेज नंबर्स आप कहाँ पर डाल सकते हैं? किसी डॉक्यूमेंट में आप हेडर पे डाल सकते हैं या फिर आप फुटर पे डाल सकते हैं। तो ऑप्शन सी देखिए, हेडर और फुटर दोनों पर, option C is the right answer. Protocol क्या है? कई अलग अलग तरह के प्रोटोकॉल्स के नाम आपने सुने होंगे, जैसे कि H T T P S या फिर H T T P, S M T P, I M A P, U D P, F T P, इस तरह के क्या है ये प्रोटोकॉल्स होते हैं। Protocol means set of rules, set of format and procedure, इसको हम set of format and procedure भी कहते हैं। तो ऑप्शन सी देखिए, प्रारूप और प्रक्रिया का set, set of format and procedures, किसको कहते हैं? प्रोटोकॉल्स को। हाइपरलिंक के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर, कैल्क, इम्प्रेस में भी आप कोई हाइपरलिंक ऐड करना चाहते हैं तो कौन सी शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे? Option B is the right answer. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है बट एग्जाम में आ चुका है। यू आर एल और सर्च इंजन समान है। U R L means uniform resource locator.
और सर्च इंजन समान है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दोनों समान नहीं होते हैं। सर्च इंजन एक तरह का वेब एप्लीकेशन होता है जहां पे आप कंटेंट को सर्च कर सकते हैं, इंटरनेट पे उपलब्ध वेबसाइट्स, वेब पेजेस को सर्च कर सकते हैं, जबकि यू आर एल क्या होता है, किसी एक वेबसाइट या वेब पेज का पता होता है, एड्रेस होता है। व्हाट्सएप के संस्थापक कौन है? इस क्वेश्चन को दो तरह से पूछा जाता है क्योंकि दो अलग अलग लोगों ने इसको डेवलप किया था, Brian Acton and John Koum. Jan Koum की बात करें तो यहाँ पे ऑप्शन ए और ऑप्शन बी दोनों राइट आंसर हो जाएंगे। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है, ए और बी दोनों। इन दोनों लोगों ने, जैन कॉम और ब्रायन एक्टन, इन दोनों लोगों ने मिलके व्हाट्सएप एप्लीकेशन को विकसित किया था। और व्हाट्सएप क्या है? एक इंस्टेंट मैसेंजर है और इसकी पेरेंटल कंपनी कौन सी है? फेसबुक। आप सभी जब भी व्हाट्सएप ओपन करते हैं तो आपने देखा होगा वहां पे मेटा लिखा रहता है। हालांकि फेसबुक का इस समय जो ऑफिशियल कंपनी नेम है उसको मेटा कर दिया गया है। तो अगला क्वेश्चन है, यू एस एस डी का पूर्ण रूप क्या है? U S S D means unstructured supplementary service data. ये भी एक प्रकार की मोबाइल बैंकिंग है जो कि एन पी सी आई के द्वारा संचालित की जाती है। और इसके लिए कौन से कोड का इस्तेमाल किया जाता है? Star nine nine hash code का इस्तेमाल किया जाता है। इसके माध्यम से बैंकिंग करने के लिए star nine nine hash code का इस्तेमाल करते हैं। तो राइट आंसर की बात करें तो option A unstructured supplementary service data, option A is the right answer. Next question देखिए, रैम वाष्पशील मींस वोलाटाइल मेमोरी है। मेमोरी दो तरह की होती है, वोलाटाइल और नॉन वोलाटाइल। वोलाटाइल वो मेमोरी है जिसमें पावर ऑफ होने के बाद डेटा ऑटोमेटिक डिलीट हो जाता है, जैसे कि रैम। नॉन वोलाटाइल वो मेमोरी होती है जिसमें पावर ऑफ होने के बाद भी डेटा स्टोर रहता है, जैसे कि रोम या hard disk, floppy disk, C D ROM. इन सभी में क्या डेटा एक बार स्टोर करने के बाद पावर ऑफ करते हैं फिर भी इसमें डेटा स्टोर रहता है, तो ये नॉन वोलाटाइल हो जाएगा। तो जी हाँ, बिल्कुल सही, वाष्पशील मीन्स वोलाटाइल मेमोरी है। You I D A I किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? You I D A I क्या करता है? आपको आधार कार्ड जारी करता है। किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? Ministry of Electronics and Information Technology. Option A is the right answer, Ministry of Electronics and Information Technology department के अंतर्गत आता है U I D A I. U I D A I का पूर्ण रूप क्या है? ये भी आपके ट्रिपल सी एग्जाम में आ चुका है। You I D A I का पूर्ण रूप क्या है? Unique Identification Authority of India, means option A is the right answer. तो ये था आज के रिवीजन क्लास का लास्ट क्वेश्चन, जिनका भी ट्रिपल सी का एग्जाम है, आप सभी को मेरी तरफ से ऑल the best, ढेर सारी शुभकामनाएं। और अगर आपको अपने एग्जाम के कुछ क्वेश्चन याद रहते हैं तो प्लीज़ आप हमें जरूर सेंड कीजिएगा। आप चाहें तो हमारा व्हाट्सएप नंबर नोट डाउन कर सकते हैं। और जिनका भी एग्जाम जुलाई के बाद किसी भी मंथ में होने वाला है, आप हमारे gyanxp मोबाइल ऐप से ट्रिपल सी का पेड कोर्स ज्वाइन कीजिए, बहुत ही मिनिमम प्राइस के साथ अवेलेबल है।
बेस्ट कंटेंट हमने प्रोवाइड किया। इस कोर्स की खास बात है आपको कंप्लीट सिलेबस के डिटेल वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, प्रैक्टिकल के साथ हमने कवर किया है। प्लस आपको कंप्लीट सिलेबस के ई बुक्स मिलेंगी हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। प्लस यहाँ पे काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी के प्रैक्टिस सेट्स भी प्रोवाइड किए गए हैं, जिसमें बहुत सारे प्रैक्टिस सेट हमने दिए हैं। और इसके साथ साथ आपको model paper, e books, practice set, ये सारी चीज़ें दी गई हैं। प्लस इसमें डाउट सेशन की लाइव क्लासेस भी होती हैं। अगर आपको किसी भी टॉपिक में कोई भी डाउट है तो लाइव इंटरेक्टिव क्लास में आप हमारे साथ जुड़ के डायरेक्ट क्वेश्चंस को आप हमसे डिस्कस कर सकते हैं। इस बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमारे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। और ये कुछ ई बुक्स हैं जो कि हमारी वेबसाइट gyanxp डॉट कॉम पे अवेलेबल हैं। इनका सैंपल पी डी एफ भी अवेलेबल है, आप चाहें तो उसे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको बेस्ट क्वालिटी लगती है तो आप इसे बाई भी कर सकते हैं। बहुत ही चीप मीन्स बहुत ही मिनिमम प्राइस के साथ सभी ई बुक्स को लॉन्च किया और बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी की ई बुक्स हैं। तो आप सभी उम्मीद है अपने एग्जाम के कुछ क्वेश्चन हमें जरूर सेंड करेंगे। और जिन लोगों ने अभी तक हमें इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है प्लीज़ ज़रूर फॉलो कीजिएगा, ताकि आप ट्रिपल सी के बाद भी हमारे साथ जुड़े रहें। और यहाँ पे आपको हमारे इंस्टा पोस्ट में काफ़ी इन्फॉर्मेटिव चीज़ें हम पोस्ट करते रहते हैं, तो ये सारी चीज़ें आप तक पहुँचती रहेंगी। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.